प्री आएंस को इसे जो फ्री आएंस हमारे बोडे में चोड़ी में चरुते हैं वह बहुत हाम करते हैं हमारे शरी को बहुत तक्ली पहुशा सकते हैं कि जब हम जमीर पर चलते हैं नंगे पाव तो अर्दी हो जाते हैं कि यह सारी विद्ध भारिक कड़ना तो आपने आपों जमीर में चल जाते हैं और हमारा शेरीड क्लीन होता है वह से ही ओम लब बीच का उच्छान करने से भी हमें यहीं फ्याजा में रहते हैं कि यह कापड़ तो अंच्छा इंड़क्टर होई प्रावलम नहीं यह तुम से पता नहीं रहे हैं आपनों जमीन पर नंगे भाव चलने से दिन में यह अपते में भी अर्था आथा घंड़ा चले तो यह अंतिक होता है और इस वेरी गुल फॉर्ट वार्ड़ अब उसी से वर्याव अपनों की चप कर रहे हैं ओम लंग ओम लंग तो क्या होगा आपका मुलाजर चक्रह और भी स्ट्रॉम बनेंगा लेकिन हम आज लोग चलते ही नहीं चलते हैं तो श्रॉम पेंकरी चलते हैं अब पैरकत फुरूशी भी मीट्री लगी तो आपने क्या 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 है बच्चों के दर्पों को रहा थे हम लोग भाजा नियसा है मैं ऐसा लगा कि आप चेखा मुझा तो मिट्री लगा लिए या रवेसा नहीं बढ़ेगे आए में डॉक्तर हम लोग मिट्री पर चलना चाहिए इसले बोलो मिट्री का जमीन का कॉंट्रेक हमारे बाड़ी के सा बहुत आविश्य का है राइट अगर बंबई में मिट्री हाई कहा है कि रोड़ पर नहीं तो अपने धर पे बाजवे कम से कम जो थोड़ा पाड़ है वे अच्छा कंड़क्टर होता है इलेक्ट्रोंस का तो उस पर चलके देखिए अप्ते में सिपाधा करता है आपकी सहत बहुत अच्छे लेगे और तक अगर आप ओम लंग ओम लंग ओम लंग यह जब करेंगे या यह प्रदेक्शनस सुनेंगे तो आपको और भी फाइदर है समझें